हमको लड़का भी नहीं है, दो लड़की था। धमकी देता है, सीधा कहता है कि उठा के ले भागेंगे लड़की को।
क्या देते हैं?
बेटी को पढ़ाना छोड़ा दिया कि बेटी को इज्जत आबरू असुरक्षित हो चुका है। दबंग लोगों ने अपराधी क्रिमिनल लोगों में पढ़ाई छोड़ा दिया, आर्थिक मानसिक ढंग से पीड़ित है। हम लोगों को पैसा नहीं है, गरीब आदमी है, राजमिस्त्री के काम करते हैं, बहुत गरीबी हालत में है।
हम्म। Bihar में बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का जो नारा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बेटियों के लिए कई काम कर रहे हैं, लेकिन बेटी कितना सुरक्षित है, आज ऐसे ही सहयोग कार्यक्रम में पहुंचे हैं, संवाद कार्यक्रम में bjp के Jehanabad से आई हैं, क्या समस्या लेकर आई हैं हम उन्हीं से ही जानते हैं। बेटी क्यों नहीं पढ़ने जा रही है, आखिर बेटी को पढ़ाना आपने क्यों छुड़ा दिया, वजह क्या रही?
बेटी को पढ़ाना छोड़ा दिया कि बेटी को इज्जत आबरू असुरक्षित हो चुका है। दबंग लोगों ने अपराधी क्रिमिनल लोगों में पढ़ाई छोड़ा दिया, आर्थिक मानसिक ढंग से पीड़ित है। हम लोगों के घर में रहने नहीं दे रहा है, घर में ढूक के गलत करना चाह रहा है, गलत करता है, मोबाइल पर धमकी देता है, स्कूल से उठा के ले जाने का धमकी दे रहा है, बारम्बार बहुत ताबड़तोड़ बेइज्जती करल करल जा रहा है, फिर भी हम लोग दौड़ रहे हैं, दौड़ रहे हैं, कोई कार्रवाई नहीं हो रहा है। टाल मटोल Jehanabad जिला का नगर थाना का मामला है।
कहाँ का मामला है? कौन लोग जो आपकी
प्रमोद कुमार है, उसका दो लोग और है, एक मेरे भाई है, एक और है उसका भाई।
आपके गांव के ही हैं?
गांव के नहीं है, मखदूमपुर विधानसभा भेलावर ओपी का है, रमदानी गांव बोलता है।
हम्म। क्यों नहीं पुलिस गिरफ्तार कर रही है? क्या नेताओं का संरक्षण है या दबंग है इस तरह के?
अब की अब क्या नहीं कर रहे हैं, नेताओं का कहीं से संरक्षण है कि वो क्या चाहते हैं कि उनसे मिली भगत है, ब्लैकमेल है, क्या हम कह सकते हैं।
हम्म। हम्म। बेटी को आप पढ़ाना छुड़वा दिए,
छुड़वा दिए, जब तक गिरफ्तारी नहीं होगा उसका तो हमको बेटी हम लोग सुरक्षित नहीं होगा।
क्या देता है धमकी, क्या देता है?
धमकी देता है, सीधा कहता है कि उठा के ले भागेंगे लड़की को, और बड़ी लड़की को भी कहता है कि कहाँ है बताओ, अभी उठा के ले जाएंगे।
हम्म।
या मोबाइल में रिकॉर्डिंग है, ऐसा नहीं कि इस पर बोल रहे, रिकॉर्डिंग भी सुनाएंगे, वीडियो भी सुनाएंगे, दिखावेंगे, टोटल चीज़ है। और आवेदन भी दिया है डीएसपी का, डीएसपी से मिला है भी, जितना नंबर मोबाइल पर धमकी दिया है, नंबर दिया है, सब मोबाइल का नंबर है, टाइम है, जितना कॉल किया है, टोटल चीज डिटेल में दिए हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा,
अगर नहीं इस पर कार्रवाई होगा तो फिर सर के बोलेंगे bjp से जितना हमको मदद होना चाहिए, इंस्पेक्टर का ट्रांसफर होना चाहिए या क्रिमिनल रीड होना चाहिए, ऐसा करेंगे।
थाना में जाती है तो क्या बोलता है थाना में?
थाना में नहीं, थाना में तो जाबे नहीं करते हैं, इसलिए कि जने घर से निकलते हैं कोई फोन कर देता है ना कि इस रास्ता से जा रहा है, तो उसी रास्ता में छेड़छाड़ करना, मारना शुरू कर देता है, लुगा खींचना शुरू कर देता है, पटक पटक मारता है।
हम्म। हम्म। कितने की संख्या में आते हैं वो लोग?
इसलिए हम लोग कहीं न अरे दो तीन गो के संख्या में आता है, लेकिन फोन कर कर के आओ बुला लेता है,
हम्म, हम्म, हम्म। तो बेटी लोग को पढ़ाना छुड़वा दिए।
छुड़वा देंगे। हाँ छुड़वा दिए हैं।
किस क्लास में पढ़ती है बच्ची आप?
आठवां क्लास में पढ़ता है।
आठवां क्लास में।
हाँ आगे का भविष्य सब बर्बाद हो गया मेरा लड़की को।
बच
हमको लड़का भी नहीं है, दो लड़की था।
हम्म।
हाँ दामाद था जो 2016 में हम शादी किए थे बड़ी बच्ची को, दामाद बिजली के तार से लाइन लगा मर गए।
हम्म।
वो भी वो भी बेटी का निकले नहीं देता है घर से, और ससुराल में उसको कहता है कि तुमको रहने नहीं देंगे, केस कंप्रोमाइज करो था।
हम्म।
सब रिकॉर्डिंग है मोबाइल में, सब सुनाए हैं।
आज आप कहाँ आई हैं?
हम bjp कार्यालय में आए हैं।
क्या बोला गया आश्वासन में?
बोला गया है साहेब एसपी साहब से बात किए हैं, दो बजे लड़की लोग के भेजेंगे, काट दिए हैं। एसपी साहब क्या आश्वासन दिए हैं, अब तो सरे बताएंगे आगे, और नहीं होगा फिर हाई कोर्ट रीट भी सोच रहे हैं।
हम्म, हम्म। क्या लगता है इस सरकार में बेटी सुरक्षित है ऐसे जिस तरीके से हो रहा है?
नहीं, हमारे साथ तो जैसा घटना हो रहा है इस तरीके से थी कि जो नहीं लग रहा है।
हम्म, हम्म।
है कि प्रशासन जो है जो इतना निष्क्रिय हो गए हैं कि हम दौड़ रहे न्याय के लिए, कहाँ मिल रहा है न्याय?
नहीं गिरफ्तार हो।
ऐसे ऐसे तो प्रशासन लोग कुछ नहीं होगा तो यो है जो दो दिन बंद करके रखेगा। एफ आई आर होल है फिर भी गिरफ्तारी नहीं हो रहा है।
तो देखिए साफ तौर से कह सकते हैं कि एक तरफ से
हम लोग के पास पैसा नहीं है, गरीब आदमी है, राजमिस्त्री के काम करते हैं, बहुत गरीबी हालत में है।
हम्म। तो देखिए एक तरफ सरकार कहती है कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, इस तरह का जो नारा है कहीं ना कहीं वो झूठा हो साबित होता हुआ नजर आ रहा है। जिस तरीके से अपनी बेटी को पढ़ाना छुड़वा दिए और Jehanabad से आई हैं, टाउन थाना में मामला दर्ज हुआ है, लेकिन फिर भी पुलिस जो है उस जो युवक है उसे गिरफ्तार नहीं कर रही है। आखिर वजह क्या है? तमाम चीज़ों को लेकर आज bjp के sahyog karyakram में यानी संवाद कार्यक्रम में पहुंची हैं अपनी फरियाद लेकर, लेकिन इनकी फरियाद जो है सिर्फ आश्वासन पे टिकी हुई है। अभी भी इन्हें डीएसपी और एसपी से बात कराया गया है, लेकिन अब उन्हें समय दिया गया है। अब देखना होगा कि उस युवक की गिरफ्तारी कब होती है जिस लड़की के साथ छेड़छाड़ की जाती है, छेड़खानी हुई है और कई बार जो है ये बड़े अधिकारियों से मुलाकात कर चुकी है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुआ है, सिर्फ आश्वासन दिया गया है। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहे thehdnews के साथ और देखते रहे।